अब बेसिकली गाइस ये चीज़ हम कर क्यों रहे हैं, क्योंकि ये क्या है हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल है। जैसे हमारे व्यूज़ थे, राइट, हमने व्यूज़ क्या कर दिया, बाइंड कर दिया, तो इससे क्या बढ़ी, हमारी एफिशिएंसी बढ़ी। ऐसे ही गाइस अब क्या है यहाँ पे डेटा बाइंड करने का लॉजिक है कि जो मेरा डेटा है उसे मैं डायरेक्ट स्ट्रिंग रिसोर्स ना करके एक एक्चुअल डेटा रिसोर्स क्रिएट करूं। अब गाइज ये चीज़ यहाँ पे इतनी वैल्यूएबल नहीं होने वाली, यहाँ पे सिर्फ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ सको। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे ये चीज़ हमारी आगे यूज़ होगी एंड बहुत ही क्या है इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है गाइज, तो होपफुली इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है कोई। तो यहाँ पे हमें क्या करना है गाइज, जो अभी तक हमारा क्या चल रहा था कि स्ट्रिंग में हमारा एक रिसोर्स बना हुआ था कि मैंने नेम के नाम से अपना नाम कर रखा है, राइट, या फिर कोई भी रैंडम नेम कर रखा है हमने यहाँ पे, जैसे एलेक्स हुआ हुआ है, राइट। तो जो हमारी लेआउट फाइल है उसमें हमारे क्या थे, लेआउट फाइल में पहले हम क्या रेफरेंस दे रहे थे कि at the rate strings name, at the rate string nickname, right. तो गाइज मुझे क्या चाहिए कि मुझे एक अपनी डेटा क्लास चाहिए जो अलग से क्या करे, डेटा होल्ड करे, ना कि हमारी, क्योंकि मुझे क्या करना है, बाइंड करना है। अब गाइस बाइंडिंग का लॉजिक मैंने आपको व्यूज में ही बता दिया कि क्या क्लास है, कि बेसिकली एक हमारा लेआउट है जिसमें क्या थे हमारे व्यू थे, राइट, जिसे हमने आईडी दे रखी थी। फिर क्या आ गई हमारी बाइंडिंग क्लास आ गई थी जो कनेक्ट थी कौन सी, हमारे व्यू वाली क्लास से, और जो बाइंडिंग क्लास थी वो किससे कनेक्ट थी, हमारी मेन एक्टिविटी से। तो गाइस बेसिकली ये लॉजिक था। सेम लॉजिक आप क्या कर रहे हैं कि जो हमारा डेटा क्लास है वो किससे कनेक्ट होगा, हमारी लेआउट फाइल से, और जो हमारी लेआउट फाइल होगी वो किससे कनेक्ट होगी, डेटा से, और डेटा क्लास किससे कनेक्ट होगा, हमारी मेन एक्टिविटी से, और जो स्ट्रिंग होगा वो किसमें अटैच होगा, हमारी डेटा क्लास में। अब गाइस ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है कौन सी चीज़ किससे अटैच होगी, बट सेम कॉन्सेप्ट है। जैसे हमने बाइंड करा था वहाँ पे कौन सी क्लास ले, बाइंडिंग क्लास को लेके यहाँ पे बस सिंपल क्या कर रहे हैं, हमने बाइंड ना लेके बाइंड, क्योंकि बाइंडिंग तो अब भी हो रही है, राइट, इंस्टेंस क्रिएट हो रहा है, क्योंकि इंस्टेंस क्रिएट हो रहा है, लेआउट से कनेक्ट कर रहा है, लेआउट मेन से कनेक्ट कर रहा है, बट अब क्या है, एक हमारी एक्स्ट्रा क्लास आ गई है डेटा क्लास, और डेटा क्लास किस में एग्जिस्ट करती है, हमारी जो ऐप होगा उसमें एग्जिस्ट करती है। तो वो इन तीनों के बीच में एक एक्स्ट्रा लेयर ऐड हो गई है जो क्या करेगी, अपना डेटा शेयर करेगी, जहां से मतलब डेटा हमारा मेन डेटा फेच होगा रेफरेंस देके। तो एंड बेसिकली गाइस इसका फ़ायदा क्या होगा, फिर से मैंने एक बार बता देता हूँ। बाइंडिंग का यहाँ पे फ़ायदा क्या है हमारे, क्योंकि ये कंपाइल टाइम पे अवेलेबल होगा। जैसे जो हमारी लेआउट फाइल है, राइट, उसमें अगर हम स्ट्रिंग रेफरेंस देते हैं गाइस तो वो क्या होता है, रन टाइम पे क्रिएट होता है, तो वो हमारे पास अवेलेबल नहीं होता कब तक, जब तक हमारा डेटा रन नहीं होगा रन टाइम पे। लेकिन जब गाइस अगर जब हमारा जो ऐप है वो कंपाइल होगा जिस टाइम पे, तो ऑलरेडी हमारा डेटा क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम की बात होगी ही नहीं, हमें सर्च नहीं करना पड़ेगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या यूज़ कर रहे हैं, डेटा बाइंडिंग यूज़ कर रहे हैं। क्या करने के लिए, डेटा बाइंड करने के लिए। अभी पहले हमने क्या यूज़ करा था गाइस, व्यूज़ बाइंड करे थे, अब क्या बाइंड करना है हमें, डेटा बाइंड करना है। तो गाइस देख लेते हैं अभी कैसे होगा एंड कौन से हमें स्टेप्स चाहिए होंगे। तो गाइस हम किसके अंदर आ चुके हैं, अपने एंड्रॉयड स्टूडियो के अंदर आ चुके हैं। एंड क्या खोल लेते हैं, सिंपल अपनी मेन एक्टिविटी खोल लेते हैं। अब गाइस क्या करना है, मुझे एक अलग से क्लास क्रिएट करनी है जो क्या करेगा, मेरा डेटा होल्ड करेगा। तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, जो मेरा पैकेज है सिंपली जो पैकेज हम मैंने आपको ऑलरेडी बताया अबाउट मी जो पैकेज है, इस पर हमें क्या करना है, राइट क्लिक करना है। एंड राइट क्लिक करके हमें न्यू पे जाके क्या करनी है, एक यहाँ पे नई फाइल क्रिएट करनी है, क्लास क्रिएट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्रिएट करनी है guys, Kotlin class. Okay, Java class नहीं क्रिएट करनी है, हमें Kotlin क्लास क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे हमने क्रिएट कर दी एंड इसका नाम क्या दे देंगे, माय नेम, क्योंकि ये क्या होल्ड करेगा, मेरा नेम होल्ड करेगा और निक नेम होल्ड करेगा। ओके, दो चीज़ें होल्ड करवा रहे हैं फिलहाल हम। तो इसे क्रिएट कर लेते हैं, यहाँ पे इसका वेट कर लेते हैं गाइस यहाँ पे शो होने का। तो ये क्या आ गई है, मेरी क्लास आ गई है। सो गाइस यहाँ पे क्या क्रिएट हो गई है, हमारी क्लास क्रिएट हो गई है। यानी क्लास कौन सी होगी गाइस, हमारी डेटा क्लास होगी, राइट, क्योंकि ये डेटा होल्ड करेगी। तो गाइस यहाँ पे क्योंकि ये डेटा क्लास होगी तो इसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, डेटा क्लास में। ये ऐसे क्या वर्क नहीं करेगी। तो इसमें जो कर्ली ब्रेसेस मेरे लगे हुए हैं तो मैं इसे क्या कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा। एंड जो हमारी यहाँ पे क्लास है, राइट, इसके आगे हम क्या लिख देंगे, डेटा। तो ये कौन सी बन गई है, हमारी डेटा क्लास बन चुकी है। एंड सिंपल गाइस क्या यूज करेंगे, यहाँ पे पैरेंथेसिस यूज कर लेंगे। एंड इसमें क्या मैं वैल्यू दे दूंगा, जो मुझे क्या करनी है, जिसमें डेटा होल्ड करवाना है और वो वैल्यू दे देंगे। तो मुझे क्या करवाना है, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाना है, किस टाइप का, नेम टाइप का, राइट। तो ये जो नेम वेरिएबल है गाइस, यहाँ पे सिंपल क्या ले लिया हमने, नेम वेरिएबल ले लिया। एंड ये किस टाइप का होगा हमारा, ये होगा हमारा स्ट्रिंग टाइप का, राइट, जो डेटा होल्ड करेगा। एंड सिंपल क्या दे देंगे इसमें, यहाँ पे हम डेटा होल्ड करने की जगह छोड़ देंगे, राइट। तो यहाँ पे क्या हो गया, मेरा नेम वेरिएबल हो गया जो किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का है, एंड जिसमें अभी कोई वैल्यू सेट नहीं है। सिंपली क्या बना दिया गाइस, डेटा होल्ड करने के लिए क्रिएट करा है, राइट। फिर एक दूसरा वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं गाइस, और यहाँ पे दो चीज़ें होल्ड करवानी है मुझे, एक नेम और एक निकनेम, राइट। तो यहाँ पे एक क्रिएट कर लेते हैं निक नेम के नाम से। एंड सिंपल गाइस ये भी किस टाइप का होगा, हमारा स्ट्रिंग टाइप का होगा। एंड इसमें भी क्या चाहिए, मुझे चाहिए वैल्यू होल्ड करवानी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस हमारे क्या बन गए, माय नेम के नाम से एक क्लास क्रिएट कर दी, जो कौन सी है हमारी डेटा क्लास है, जिसमें क्या कर दिया, दो वेरिएबल्स दे दिए मैंने, नेम एंड निकनेम।
जो क्या है स्ट्रिंग टाइप के वेरिएबल्स हैं, जो क्या करेंगे हमारा डेटा होल्ड करेंगे। Okay, data hold in the sense कि अब हमारा स्ट्रिंग से ना वैल्यू लेके किससे लेगा, माई डेट, जो माई नेम वाली हम हमने क्लास क्रिएट कर दिया है, हम यहाँ से बाइंड करके लेगा डेटा। ओके, अब इसके लिए गाइस हमें नेक्स्ट पार्ट किसमें चाहिए, जो हमारा लेआउट फाइल है, राइट। तो किस पे चलेंगे, अपने लेआउट फाइल पे चलेंगे। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे आ गए हम किसमें, अपने लेआउट फाइल में। एंड क्योंकि अब मुझे क्या यूज़ करनी है गाइस, मुझे अपनी डेटा क्लास यूज़ करनी है, राइट। तो मुझे यहाँ पे अपने लेआउट में बताना पड़ेगा कि अब हमें हमारे लेआउट को मुझे क्या करना पड़ेगा, डिक्लेयर करना पड़ेगा कि क्या यूज़ कर रहे हैं हम, डेटा यूज़ कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे क्या कर यूज़ करेंगे हम, एक यहाँ पे डेटा के एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे, सिंपल यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे अपने किसमें, लेआउट में। यहाँ पे क्या दे दिया मैंने, डेटा दे दिया है। एंड यहाँ पे क्या आ गया, मेरा क्लोजिंग एंड ओपनिंग टैग आ चुका है, राइट। अब जो डेटा है गाइस, इसके अंदर मुझे क्या डिफाइन करना पड़ेगा, जो मेरा वेरिएबल है, राइट, जो मुझे वैल्यू देनी है, जो मतलब मेरे, तो यहाँ पे गाइस जो हमारा वेरिएबल होगा वो बेसिकली क्या है, जो हमने डेटा वेरिएबल कर रहे हैं, राइट, जहाँ पे हम डेटा सेव कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम ले ले लेते हैं वेरिएबल। अब गाइस यहाँ पे वेरिएबल का क्या देना है, हमें नेम देना है एंड टाइप देना है। नेम में तो सिंपल क्या आ जाएगा, नेम में मैं दे दूंगा माय नेम, राइट। यहाँ पे आ गया माय नेम। और जो टाइप है उसके लिए क्या करना पड़ेगा गाइज, यहाँ पे अगर आप जाओगे माय नेम में, तो माय नेम में यहाँ पे हमारा पैकेज का नेम लिखा हुआ है, राइट। तो हम क्या कर लेंगे, सिंपल इसे कॉपी कर लेंगे एंड कहाँ पेस्ट कर देंगे, जो हमारा क्या है टाइप में। और यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस क्या आ रही है, मेरी एरर आ रही है। क्यों? क्योंकि ये अभी पूरा नहीं है। एंड यहाँ पे मुझे क्या देना है, माय नेम। तो यहाँ पे अब क्या हो चुका है, हमारा पूरा हो चुका है। तो अब क्या दे देंगे गाइज, यहाँ पे हमारा डेटा वेरिएबल पूरा सेट हो चुका है कि कैसे उसको हमने लेआउट फाइल को क्या बता दिया कि कहाँ से हमारा डेटा आएगा और कहाँ पे तुम्हें देखना है, राइट, ठीक है। टाइप मतलब कि इसे कहाँ पे देखना है और उसका नाम क्या है। अब गाइज यहाँ पे ये तो हमारा सिर्फ अभी कनेक्ट हुआ है, जो हमारी लेआउट फाइल है सिर्फ किससे कनेक्ट हुई है, हमारी डेटा फाइल से कनेक्ट हुई है, राइट। अब क्या करना है, मुझे इसकी रेफरेंस देनी है, क्योंकि अगर आपको याद होगा गाइज यहाँ पे जो हमारा नेम था, राइट, ये जो नेम है इसकी रेफरेंस कहाँ पे अभी कहाँ पे जा रही है, स्ट्रिंग पे जा रही है, राइट। तो मुझे क्या चाहिए, इसे बाइंड करना है किससे, अपने डेटा क्लास से। तो वो कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। इसके लिए गाइस क्या यूज करेंगे, जो हमारा यहाँ पे डेटा वेरिएबल है, राइट, ये यूज करेगा क्या, जो हमारी क्या है टेक्स्ट व्यू में जो हमारा माय नेम है, राइट। पहले यहाँ पे क्या दे रहा था, हमारा स्ट्रिंग ले रहा था, अब क्या ले रहा है, किस पे रेफरेंस देनी है हमें, अपने वेरिएबल टाइप में। एंड ये वाला जो हमारा वेरिएबल टाइप है ये किससे डेटा ले रहा है, हमारी माय नेम वाली जो क्लास है। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो अब किस रेफरेंस से हमारा जो डेटा है वो कहाँ से कहाँ जा रहा है और कहाँ से कौन सी क्लास ले रही है, ठीक है। जो हमारी टेक्स्ट वाली जो हमारा टेक्स्ट व्यू है वो अब किससे ले रहा है, हमारी जो क्लास है माय नेम उससे रेफरेंस ले रहा है। जो हमारा डेटा है डेटा क्लास है, एंड डेटा क्लास से किस पे जंप हो रही है, जो हमारी मेन क्लास है जो होल्ड करेगा क्या, हमारा डेटा। तो गाइज ये क्या हो गया, हमारे तीन स्टेप हैं।
जो क्या करेगा, ये प्रोसेस करेगा। ये ऑलरेडी हमने दो स्टेप कर लिया, अपने माई क्लास को ऑलरेडी हमने क्रिएट कर लिया, डेटा टाइप अपने क्रिएट कर लिया, उसमें वेरिएबल क्रिएट कर दिया है। अब क्या करना है, हमें टेक्स्ट व्यू में क्या करनी है गाइस, रेफरेंस क्रिएट करनी है ताकि वो किसको रेफर कर सके, डेटा व्यू को रेफर कर सके, और वो के डेटा व्यू नहीं सॉरी डेटा क्लास को रेफर कर सके, एंड डेटा क्लास का क्या करे, उसको नेम को स्टोर करवा सके। एंड गाइस एक चीज और इस पूरे पार्ट में अभी हमने जो हमारी वैल्यू है वो स्टोर नहीं हुई है नेम की, ओके। तो वो कैसे करेंगे, अभी नेक्स्ट स्टेप में करेंगे। पहले क्या कर लेते हैं, यहाँ पे अपनी रेफरेंस दे देते हैं जो हमारे टेक्स्ट व्यू में रेफरेंस क्रिएट करनी थी मुझे, और वो कौन सी है, ये वाली गाइस। तो सिंपल गाइस क्या कर लेंगे, यहाँ पे जो हमारा नेम था, राइट, नेम वाली वो है, तो इसे सिंपल क्या कर लूंगा मैं, यहाँ पे इतना पार्ट डिलीट कर दूंगा। यहाँ पे at the rate equals to curly braces आ गए हमारे। क्या चाहिए मुझे कि जो मेरी माय नेम है उसका क्या चाहिए, नेम चाहिए गाइस मुझे, राइट। तो यहाँ पे क्या आ गया, आप देख सकते हो मेरे नेम का ऑब्जेक्ट आ गया है, ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे नेम सेलेक्ट करना है क्योंकि मुझे किसकी रेफरेंस देनी थी या नेम की देनी थी। तो यहाँ पे क्या सेलेक्ट कर लिया मैंने, नेम सेलेक्ट कर लिया। अब क्या क्रिएट कर लेते हैं गाइस, ये जो हमारा माय नेम मैंने रेफरेंस तो क्रिएट कर दिया, राइट। अब इसके लिए डेटा भी क्रिएट कर लेते हैं। तो डेटा हमारा कहाँ पे क्रिएट होगा गाइस, जो हमारी मेन क्लास है, क्योंकि बाइंड कहाँ कर रहे हैं, अपनी मेन क्लास से बाइंड कर रहे हैं, राइट। तो डेटा कहाँ देना पड़ेगा, अपनी मेन क्लास में देना पड़ेगा।